नमस्कार, G News India में आपका हार्दिक स्वागत है। कार्तिक स्नान की सभी देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। 27 नवंबर को मनाया जाएगी कार्तिक पूर्णिमा। राशि के अनुसार दान करना रहेगा उचित। कार्तिक पूर्णिमा का शिव योग प्रातःकाल से लेकर रात्रि ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट तक है। उसके बाद से सिद्ध योग अगले दिन तक रहेगा। पूर्णिमा वाले दिन सर्वार्थ सिद्ध योग दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट से शुरू होकर 28 नवंबर को प्रातः छह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। कार्तिक पूर्णिमा इस साल 27 नवंबर को है। कार्तिक मास को सभी महीनों में बेहद शुभ व फलदायी माना जाता है। मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन पवित्र नदी में स्नान व दान करने से पूरे महीने किए गए पूजा पाठ का फल मिलता है। कार्तिक महीना भगवान विष्णु को अति प्रिय है। देव दीपावली पर कार्तिक पूर्णिमा के दिन शिव योग, सिद्ध योग और सर्वार्थ सिद्ध योग बन रहे हैं। कार्तिक पूर्णिमा को शिव योग प्रातःकाल से लेकर ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट तक है। उसके बाद से सिद्ध योग अगले दिन तक रहेगा। पूर्णिमा वाले दिन सर्वार्थ सिद्ध योग दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट से शुरू होगा और 28 नवंबर को प्रातः छह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। कार्तिक पूर्णिमा को दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट तक कृत्तिका नक्षत्र है। उसके बाद से रोहिणी नक्षत्र है। कार्तिक पूर्णिमा को देव दीपावली के भी नाम से जाना जाता है। मान्यता है कि कार्तिक मास में भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार लिया था। इस स्थिति पर भगवान विष्णु का मत्स्य अवतार हुआ था। इसे भगवान विष्णु का पहला अवतार माना जाता है। प्राचीन समय में जब जल प्रलय आया तब भगवान विष्णु मत्स्य अवतार के रूप में भगवान ने पूरे संसार की रक्षा की थी। कार्तिक पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। मान्यता है कि स्थिति पर शिवजी ने त्रिपुरासुर नाम के दैत्य का वध भी किया था। इसी वजह से त्रिपुरारी पूर्णिमा कहते हैं। कार्तिक पूर्णिमा को देवताओं की दीपावली भी कहा जाता है। इस कारण इसे देव दीपावली कहते हैं। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान और दीपदान करने की परंपरा है। साथ ही हवन, दान, जप, तप आदि धार्मिक कार्यों का विशेष महत्व बताया जाता है। विष्णु पुराण के अनुसार इस दिन भगवान नारायण ने मत्स्य अवतार लिया था। साथ ही इस दिन उपछाया चंद्रग्रहण भी लग रहा है, जो इस दिन महत्व को और अधिक बढ़ाता है। कार्तिक मास की अंतिम तिथि यानी पूर्णिमा पर इसी माह के स्नान समाप्त हो जाएंगे। मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा पर पवित्र नदी में स्नान, दीपदान, पूजा, आरती, हवन और दान पुण्य करने से अक्षय पुण्य प्राप्ति होती है। भगवान सत्यनारायण की कथा इस दिन पढ़नी और सुननी चाहिए। जरूरतमंद लोगों को फल, अनाज, दाल, चावल, गर्म वस्त्र आदि का दान करना चाहिए। कार्तिक पूर्णिमा पर अगर नदी में स्नान करने नहीं जा पा रहे हैं तो घर में ही सुबह जल्दी उठें और पानी में थोड़ा सा गंगा जल मिलाकर स्नान करें। स्नान करते समय सभी तीर्थों का और नदियों का ध्यान करना चाहिए। सुबह जल्दी उठे और स्नान करने के बाद सूर्य को जल चढ़ाएं। जल तांबे के लोटे से चढ़ाएं।
अर्घ्य देते समय सूर्य को मंत्र का जाप करना चाहिए। किसी गौशाला में हरी घास और धन का दान करें। इस दिन शिवलिंग पर जल चढ़ाएं। ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप अधिक से अधिक संख्या में करें और कर्पूर जलाकर आरती करें। शिव जी के साथ ही गणेश जी, मां पार्वती, कार्तिकेय स्वामी और नंदी की भी विशेष पूजा अर्चना करें। हनुमान जी के सामने दीपक जलाकर हनुमान चालीसा का सुंदरकांड का पाठ करें। देव दीपावली पर कुछ शुभ योग बन रहे हैं। कार्तिक पूर्णिमा को शिव योग प्रातःकाल से लेकर ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट तक है। उसके बाद से सिद्ध योग अगले दिन तक रहेगा। पूर्णिमा वाले दिन सर्वार्थ सिद्ध योग दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट से शुरू होगा और 28 नवंबर को प्रातः छह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। कार्तिक पूर्णिमा को दोपहर एक बजकर पैंतीस मिनट तक कृत्तिका नक्षत्र है, उसके बाद से रोहिणी नक्षत्र है। इस साल कार्तिक पूर्णिमा की तिथि 26 नवंबर को दोपहर तीन बजकर तिरपन मिनट से प्रारंभ होकर 27 नवंबर को दोपहर दो बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगी। कार्तिक पूर्णिमा 27 नवंबर सोमवार के दिन ही मनाई जाएगी। प्रदोष काल शाम पांच बजकर आठ मिनट से शाम सात बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। देव दीपावली के दिन सभी देवता गंगा नदी के घाट पर आकर दीप जलाकर अपनी खुशी को दर्शाते हैं। इसीलिए कार्तिक पूर्णिमा के दिन दीपदान का बहुत अधिक महत्व है। इस दिन नदी और तालाब में दीपदान करने से सभी तरह के संकट समाप्त हो जाते हैं और कर्ज से भी मुक्ति मिलती है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन घर के मुख्य द्वार पर आम के पत्तों से बनाया हुआ तोरण द्वार जरूर बांधें और दीपावली के ही तरह चारों ओर दीपक जलाएं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन शालिग्राम के साथ साथ तुलसी की भी पूजा की जाती है। इस दिन तुलसी पूजन का बहुत अधिक महत्व होता है। इस दिन तीर्थ पूजा, गंगा पूजा, विष्णु पूजा, लक्ष्मी पूजा और यज्ञ और हवन का भी बहुत महत्व होता है। इस दिन के गए स्नान, दान, होम, यज्ञ और उपासना का अनंत फल होता है। इस दिन तुलसी के सामने दीपक अवश्य जलाएं, जिससे आपकी तमाम मनोकामनाएं पूरी हो और दरिद्रता दूर हो सके। कार्तिक पूर्णिमा के दिन दान करने से दस यज्ञों के समान फल प्राप्त होता है। इस दिन दान का बहुत अधिक महत्व होता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन अपनी क्षमता के अनुसार अन्न दान, वस्त्र दान और अन्य जो भी दान कर सकते हो वह जरूर करें। इससे घर परिवार में धन, समृद्धि और बरकत बनी रहती है। पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव ने त्रिपुरासुर नामक महाबली असुर का वध इसी दिन किया था। इस देवताओं को दानवों के अत्याचार से मुक्ति मिली थी। देवताओं ने खुश होकर भगवान शिव को त्रिपुरारी नाम दिया था। पौराणिक कथाओं में यह भी बताया गया कि भगवान विष्णु का प्रथम अवतार भी इस दिन हुआ था। प्रथम अवतार के रूप में भगवान विष्णु ने मत्स्य यानी मछली के रूप में प्रकट हुए थे। इस दिन सत्यनारायण भगवान की कथा करवाकर जातकों को शुभ फल की प्राप्ति हो सकती है। कार्तिक पूर्णिमा पर तिल जल में डालकर स्नान करने से शनि दोष समाप्त होंगे। खासकर शनि की साढ़े सती, वहीं कुंडली में पितृदोष, चांडाल दोष, नदी दोष की यदि स्थिति हो तो उसमें भी शीघ्र लाभ होगा।
राशि के अनुसार किन किन चीजों का दान करना चाहिए, आज हम आपको बताते हैं। मेष राशि वालों को गुड़ का दान करना चाहिए, वृष राशि वालों को गर्म कपड़ों का दान करना चाहिए, मिथुन राशि वालों को मूंग की दाल दान करनी चाहिए, कर्क राशि वालों को चावल दान करना चाहिए, सिंह राशि वालों को गेहूं दान करना चाहिए, कन्या राशि वालों को हरे रंग का चारा, तुला राशि वालों को भोजन, वृश्चिक गुड़ और चना, धनु राशि वालों को गर्म खाने की चीजें जैसे कि बाजरा, मकर राशि वालों को कंबल, कुंभ राशि वालों को काली उड़द की दाल, मीन राशि वालों को हल्दी और बेसन की मिठाई दान करनी चाहिए। नमस्कार।